नमस्कार, आप देख रहे हैं Aaryaa News और मैं हूँ आपके साथ प्रियंका तिवारी। खबरों को विस्तार से जानेंगे। देश के रक्षा मंत्री Rajnath Singh सोमवार को रक्षा संबंधित संसदीय सलाहकार समिति की बैठक में Agnipath भर्ती योजना पर विभिन्न राजनीतिक दलों के नेताओं को जानकारी देंगे और उनकी शंकाओं को दूर भी करेंगे। वहीं बैठक में मंत्री समिति के सदस्यों को तीनों सेनाओं में सैनिकों की भर्ती के लिए हाल ही में शुरू की गई Agnipath योजना के विरुद्ध विभिन्न पहलुओं से रूबरू कराया जाएगा। बैठक में रक्षा सचिव, सेना के तीन प्रमुख और रक्षा मंत्रालय के अन्य वरिष्ठ अधिकारी भी मौजूद रहेंगे। रक्षा मंत्री की अध्यक्षता वाली समिति में 20 सदस्य हैं, जिसमें 13 लोकसभा से और लगभग 7 राज्यसभा से हैं। श्रीलंका में प्रदर्शनकारियों की मांग के आगे अब श्रीलंका की सरकार झुकने के लिए मजबूर हो गई। उग्र प्रदर्शन को देखते हुए श्रीलंका के मुख्य विपक्षी दल राष्ट्रपति गोटबाया राजपक्षे के संभावित इस्तीफे के बाद सर्वदलीय अंतरिम सरकार बनाने पर रविवार को सहमत हो गए। इस बीच राष्ट्रपति गोटबाया राजपक्षे ने अधिकारियों को आदेश दिया है कि ईंधन की कमी वाले देश को रसोई गैस का सुचारू वितरण सुनिश्चित किया जाए। राष्ट्रपति गोटबाया राजपक्षे ने आधिकारिक तौर पर पीएम रानिल विक्रमसिंघे को सूचित किया है कि वो पहले की घोषणा के अनुसार इस्तीफा दे देंगे। श्रीलंका के प्रधानमंत्री कार्यालय ने इसकी सूचना दी है। भगोड़े कारोबारी विजय माल्या और गैंगस्टर अबू सलेम के मामले में सुप्रीम कोर्ट सोमवार यानी कि आज फैसला सुना सकती है। इससे पहले मार्च माह में सुनवाई के बाद कोर्ट ने माल्या के खिलाफ सजा पर आदेश सुरक्षित रख लिया था। शीर्ष अदालत ने माल्या को अदालत के आदेश का उल्लंघन करते हुए अपने बच्चों को 4 करोड़ डॉलर हस्तांतरित करने के लिए अदालत की अवमानना का दोषी ठहराया था। करीब 50 दिन के ग्रीष्मावकाश के बाद सुप्रीम कोर्ट में आज से पूर्ण कामकाज शुरू होगा। सोमवार को कई अहम मामलों में फैसले आ सकते हैं और सुनवाई हो सकती है। सुप्रीम कोर्ट इसी सप्ताह एल्गार परिषद मामले के आरोपी पी वरवर राव की जमानत पर भी सुनवाई करेगी। माल्या को 4 महीने की सजा दी गई है और 2000 का जुर्माना विजय माल्या पर लगाया गया है। सुप्रीम कोर्ट की तरफ से यह आदेश आ गया है कि विजय माल्या को अब 4 महीने की सजा सुनाई जाए। सुप्रीम कोर्ट ने विजय माल्या को 4 महीने की सजा सुनाई है, वहीं 2000 रुपए का जुर्माना लगाया है।
महाराष्ट्र की सियासत में पिछले कुछ दिनों से जारी घमासान आज थमने के आसार दिख रहे हैं। दरअसल शिवसेना के 16 विधायकों की अयोग्यता पर सोमवार को सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होनी है। शिंदे गुट की ओर से इस मामले में याचिका दायर की गई थी और 16 विधायकों को मिले नोटिस को अवैध करार दिया गया था। इस मामले में उद्धव गुट ने भी अपने पक्ष में सुप्रीम कोर्ट में दलीलें पेश की थी। इसके बाद कोर्ट ने सोमवार के लिए सूचीबद्ध कर दिया था।